ये twenty fourth question of your NCERT exercise and example 29 of R.D.Sharma. देखिए ध्यान से, क्वेश्चन कह रहा है कि two n plus one is less than n plus three whole square, मतलब ये चीज़ बड़ी है इससे, एन की वैल्यू चाहे जो, यही तो आपसे कह रहा है ना। तो देखिए स्टेप वन क्या करेंगे, वही तरीका, for n is equal to one, इसका एल एच एस निकालो जरा, एल एच एस एन को वन लिखो कितना आएगा, थ्री आएगा ना, और आर एच एस निकालो जरा, तो एन को वन लिखो तो one plus three four, four का स्क्वायर क्या आएगा, सिक्सटीन आएगा। अब बताओ थ्री लेस देन सिक्सटीन है कि नहीं है, है ना। So it is true, so it is true for n is equal to one, इसके लिए सही हो गया। स्टेप टू में क्या करेंगे कि भाई ये let it is true for n is equal to k के लिए सही मान लिया, तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा two k plus one is less than k plus three का होल स्क्वायर। बस यहीं पर थोड़ा गाड़ी ध्यान से चलाइएगा, ठीक है, क्योंकि के प्लस वन के लिए चूंकि इनइक्वलिटी में एक साथ लेके चलना पड़ता है। अब देखिए इसको के प्लस वन के लिए कैसे दिखाएंगे हम। अब देखिए के प्लस वन के लिए क्या रिक्वायरमेंट है और उसके लिए हमको करना क्या पड़ेगा। देखिए स्टेप थ्री जरा समझने की कोशिश करें, थोड़ा टेक्निकल होता है। For n is equal to k plus one, देखो ध्यान से, <clears throat> अगर मैं n को <clears throat> k प्लस वन लिखता हूं तो यहाँ क्या आ जाएगा, two k plus one plus one, ध्यान समझिएगा, मतलब ये आएगा two k plus one plus one, यानी ये आएगा टू के प्लस थ्री, यानी टू के प्लस थ्री है ना, और यहाँ पर क्या है टू के प्लस वन, यानी अगर इसमें टू प्लस कर दें तो ये यही रिजल्ट आएगा कि नहीं आएगा, अगर इसमें टू प्लस कर दें तो यही रिजल्ट आएगा कि नहीं आएगा, आएगा ना। अगर टू इधर भी प्लस कर दें इधर भी प्लस कर दें तो कोई फर्क पड़ेगा नहीं पड़ेगा। क्यों? क्योंकि भैया दोनों तरफ सेम चीज अगर प्लस करेंगे तो वैल्यू तो वही रहेगी, इनइक्वलिटी चेंज होती नहीं है ना। तो मैं दोनों तरफ टू प्लस कर रहा हूं यहाँ पर, है ना, अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से, और फिर उधर की बात बाद में करेंगे, हमको एल एच एस मिल जाएगा। तो हमने क्या किया कि टू के प्लस वन जो हमारा था उसमें टू प्लस कर दिया, और जो इधर के प्लस थ्री का होल स्क्वायर था इसमें भी टू प्लस कर दिया, और हमने कहा इनइक्वलिटी पे कोई फर्क नहीं पड़ता है। अच्छा, अब यहाँ पर बात ये खत्म हो गई हमारा, हमने इसका यूज कर लिया एक तरीके से, है ना। अब देखो जरा इसको थोड़ा टेक्निक, अगर मैं के प्लस वन आर एच एस में लाना है तो आर एच एस में क्या आना चाहिए, जब यहाँ n को k प्लस वन लिखेंगे तो k प्लस वन आएगा और प्लस थ्री पहले से होल स्क्वायर, यानी हमको k प्लस फोर का स्क्वायर लाना है, यानी हमको k square plus sixteen plus eight k लाना है, है ना, यही लाना है ना। तो अब देखना पड़ेगा मेरी रिक्वायरमेंट क्या और मुझे मिल क्या रहा है। थोड़ा टेक्निक है, ध्यान से समझिएगा, मैं इसको कहीं लिखे ले रहा हूं।
अगर आर एच एस में एन को के प्लस वन लिख देता हूं तो आर एच एस में के प्लस फोर का स्क्वायर चाहिए हमको, तो ये लिखा है k square plus sixteen plus eight k, ये चाहिए। और हमारे पास है क्या, इधर तो आपका two k plus one plus two आ गया, उधर देखिए जरा खोलिए इसको, k square plus nine plus six k plus two, यानी कि टू के प्लस थ्री इसको लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं, चूंकि रिक्वायरमेंट थी मिल गया। तो आएगा k square plus six k plus eleven. जरा सावधान, अब यहां लफड़ा फंसा हुआ है। देखिए अगर मैं इधर टू के प्लस थ्री है, है ना, और ये लेस देन इसके है, मतलब ये वैल्यू क्या है, बड़ी है। अगर मैं इसमें k square plus six k की जगह मैं एट के लिख दूं तो क्या मेरी वैल्यू ये बड़ी रहेगी कि नहीं रहेगी, छोटी हो जाएगी? नहीं, वही रहेगी ना। तो एट के कर सकते हैं ना भाई, जैसे अभी हमने कहा कि टू लेस देन सेवन है तो जरूरत पड़ती है एट भी लिख दो, क्या फर्क पड़ता है, वैल्यू तो बड़ी होनी है ना। अच्छा, हमारे पास यहाँ इलेवन है और हमको सिक्सटीन चाहिए, तो अगर मैं इसको सिक्सटीन लिख दूं तो ये वैल्यू अभी भी बड़ी है ना, तो ये साइन तो यही रहेगा ना। तो इनइक्वलिटी में हम ये चीज़ कर सकते हैं, शर्त ये है कि ऐसा करने से ये साइन चेंज ना हो रहा हो, ठीक है। अच्छा, तो यानी कि आपका two k plus three is less than ये के प्लस फोर का होल स्क्वायर आया कि नहीं आया, तो इसका मतलब so it is true, so it is true for n is equal to k plus 1 also, so it is true for all the values of n। इस प्रकार से इस प्रकार की इनइक्वलिटी लगाई जाती है। तो this is the end of the NCERT. R.D.SHarma का एंड नहीं हुआ क्योंकि R.D.SHarma में मैं हर एक क्वेश्चन को अलग-अलग अपलोड कर रहा हूँ, तो जो एनसीईआरटी मिल जाती है वो उसको ब्रेक कर देता हूँ, जिससे डबल मेहनत ना करनी पड़े। R.D.SHarma के सोल्यूशन आपको मिलते रहेंगे नेक्स्ट द नेक्स्ट वीडियो। तब तक के लिए नमस्कार।